इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राख है तो कहीं धुआ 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 क्यों कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुवे को क्यों छेलता? हो गई परताष्ट की अब इंतहा, बुझे सिग्रेट पीडी दिखे चलती जहां पब्लिक प्लेस पर सिग्रेट पी ना मना है, उलंगन करने पर होगा जुर्माना धुम्रपान ना करें ना करने दें धुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा खुशी कौन नहीं चाहता? लेकिन किस कीमत पर? धुम्रपान मेहंगा पढ़ता है धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है और आपके चाहने वालों के लिए भी धुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा सिग्रेट पीना कैंसर का कारण और जानलेवा है शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है में कमिन सार गमिन रमेश सर, जीके के एलेगल कंस्ट्रक्शन को रोकने वाले कॉर्परेशन के इंजीनियर को मारने के धमकी दी गई है सर उन्होंने जीके के खिलाफ कम्टेन लिखवाई है हमारे डिपार्टमेंट को हमेशा उठा दिखाने वाला जीके अब हमारे जाल में फस गया है रमेश, सर, गो और टेक एमेडियो अच्छन यस सर एके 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 जीके जीके कानून की नजर में बहुत कूल तरीके से सिग्रेट की तरह आराम से राजी को खोखला कर रहा है ये एक ऐसा एमपी है जो स्टेट से लिकर सेंट्रल तक के सभी पॉलिटीशन्स को अपनी जेब में रखता है और ये हैं इसके दोनों साथी इसके हर इलिगल बिजनस के एक्टिव पार्टनर ये हैं जीके का छोटा भाई नानू ये तीनों जीके की जान है पता है इस जनम दिन में आपको जो खुशखबरी देने वाला हूं वो क्या है मेरा भाई नानू बहुत जल्द राजनीती की दुनिया में कदम रखने वाला ये तरह मुझे इज़द देते हैं उसी तरह इसे भी इज़द देंगे जरूर देंगे बाहर जाते समय बिल्ली मेरा रास्ता काटे तो मैं बुरा नहीं मानता लेकिन पुलिस फाला मेरा रास्ता काटे गवर्मेंट की जमीन को कबजा करके आप शॉपिंग कॉप्लेक्स बना रहे हैं उसे रोकने के लिए सरकारी ओडर है जिस एंजिनियर ने आपके इलेगल काम को रोकने की कोशिश की उसे आपने मारने के धम की दी इसलिए आपको ठाने चलना होगा नाम क्या है? एंजिनिर स्थमाश कमार तेरा नाम रमेश तु मेरी गाड़ी में आएगा? या मेरी गाड़ी को फॉलो करेगा आपकी गाड़ी में चलना है क्यां सब्सक्राइब आपक्याज सब्सक्राइब क्यांट देने बाला इंजिनियर यह कैसे हो गया मेरे बाहीज एकसिडेंट हो गया एक्सिडेंट? नाम क्या है? रविश स्टेल लगवाने वाले मंत्री का ला श्यामला मेरे साथ चलेगा या फॉलो करेगा? फॉलो करोगा फॉलो जगे कॉंप्लिक्स बना रहा था आप उसे इलीगल बता रही है आप लीगल का नोटिस दे देंगी तो मेरे आदमी काम शुरू कर देंगे वो लैंड सोशल वर्क फांडेशन के लिए गवर्बेंड ने रिजर्व किया है वहाँ कोई कुछ नहीं बना सकता सोशल सर्वेस तुम औरतों को 33% आरक्षन देकर अपने ही पैरों पर कुलहडी मार ली औरतें केवल चूलहा फूखने और बच्चों को पैदा करने के लिए होती है मैं नहीं जूँगी हो नहीं सकता फ्यामला मैं पांच मिनिट का वक देता हूँ मुझे न उसी चाहिए मैं आपकी धंकियों से डरकर आपका काम नहीं करूंगी तुछ में जितनी ताकत है वो लगा लें दो मिनिट में तेरी कुर्सी गई फिर घर पर बैठ कर फैमिली के साथ सास बहुत एखना एक नंबर टाइम पास मैं तो अपना आरेनवी मिनिस्टर में श्रामला को पत से हटा दिया गया है अब वो पदवी मुख्यमंत्री स्वयम अपने हाथों में रखेंगे ये सूचना हमें मुख्यमंत्री काल्याले से मिली है आगे की समाचारों के लिए हमारे साथ बने रहिए कंप्लेंट देने वाला एंजीनियर नहीं रहा पर्मिशन रोकने वाली मिनिस्टर भी गई तेरा सस्पेंशन ओडर आगा है इतने सालों के पुलिटिकल करियर में किसी ने मुझे पुलिस टेशन बुलाने की हिम्मत नहीं की और ना ही किसी पुलिस वाले की मेरी चौकट तकानी की जुरत थी और तू मुझे पुलिस टेशन बुला रहा था आई हेट पुलिस ए डिजी पी ठीक है एदराबाद का बादशा यहां मेरी हुकुमत को रोकने की हिम्मत किसी में नहीं तुम्हारी ये जीत पॉमानिट नहीं है आज तुम्हारा दिन है कल हमारा होगा गोड पॉजिटिव एटिटिटिउ तुम्हारी यादा पसंद आई तुम्हारे डिपार्टमेंट में तुम्हारे जैसे जावाज पुलिस वालों में कितनी मरतानगी है यह मैं भी देखना चाहता हूँ तुम्हें से एक तो होगा जो मेरी बराबरी का होगा के सीपी कल्यानिन टीम अवे एंटर देखना फॉरिस्ट वह मिनिस्टर लाइप बात करो करता हो ना भाई मिनिस्टर जी अब बचा क्या है तुम तो वहां आराम से इसी में बैठे हो और मैं यहां जंगल में बचाँ इनकी मांग जल्दी से पूरी करो और मुझे यहां से नहीं जाओ पुलिस को बुलाता है तेरी को पोजीशन ले लो उस तरब जाओ सर अंदर कोई भी नहीं है पुलिस बाहर आजाओ बटना इसे खतम कर देंगे अबे तुम लोग यहां मुझे बचाने आया हो जब बच्चों कि तरह आज पे चोली खेलने आया हो मुझे मुझे बच्चों कि अपेलने आया हो हाई माई डियर किद्नैपर्स क्यासे हैं आप लोग जनाब जैपी साहब एसी पी कल्यान से ना जैपी जी आप घबरा क्यों रहें घबराओं नहीं तो क्या करूं भागलों की तरह अके लिया आयों ताकि मेरा यहां तिम सथकार देख सको गन कहा है क्या चिट पासे थातू चॉखflowerा ङुछ सुखा यह ज़िए शे भुछ मुचह लग जाहिए ? कॉद्धर शैनल यहलो ख्ली ड़की में हरे ज़म देठेट रहे भी सिया ख्र पार्डल मुचह यहलों कह तो डुड पी तो जो तो सबसू हले दो मैं यहां थाखर दूर आये जेपीची मेशन कंप्लीट हो गया है अब आप आराम से यहां बैठ जाए अरे बाप ने तुम्हें अकेलब देखकर डर गया था लेकिन तुमने सबकी बैंड बजा थी यही जान बचाकर तुमने कवाल कर दिया मैंने आपकी उमीद से अच्छा काम किया है अब मेरा भी यहां से बाहर निकालो नहीं होगा नहीं होगा तुम में चैनल नहीं कर रहे हो उत्युक्ण से छाण चाहिए और मुजिए मेरा प्रमोशन चाहिए तो सिस वाले हैं अपने जेपी और भीजा गौर। उसे तुरंट प्रमोशन देखर हैदराबाद पे पोस्टिंग करवा दो हां हां मैंने बोल दिया है अब चलें वह क्या है फोन की बात पर मुझे वरोसा नहीं है ट्रांसफर की फाक्स कॉपी एमेमेस से इस पोन पे भेजने के लिए कहिए फिर आपको बचा लूँ तेरी हरकतों को देखकर लगता है नकसलियों से बड़ा दुश्मन तो तू है उनसे बोल जल्दी एमेमेस भेजें मामला जरा कॉंप्लिकेटेड है सर कॉंप्लिकेटेड ह है जिन्दगी कॉंप्लिकेटेड हो रही है और तुझे यह छोटा सा काम कॉंप्लिकेटेड है प्रोमोशन लिटर का अमेमेस जल्दी भीजो अब तुम तुम तुरंत हैदराबाद जाकर अपना फर्ज निभाओ वेटा इसलिए तो ट्रांसफर लिया है सर किसी की लाइफ इसे खिलवाड करना है मां क्या हो गया मां क्या हो आमी वालों को घंफा पापा ममी की तबीद बहुत खराब है उन्हें होस्पिटल ले जाना होगा पापा चलिए ने पापा सर सिचुएशन बहुत ही सीरियस है हमें अभी पहुच्छना होगा गुरुनाच जी साथ मेरी व सुनो अंकल आपका डी जी भी कहा है वो देखे आ रहे है ये महाशा कोन है यहां ड्यूटी जॉइंट करने आए हैं सर सीनियर ऑफिसर को देखते तुम्हें सेलूट करना चाहिए क्या तुम्हें ये भी नहीं बता अंकल वो फॉर्मालिटी भी पूरी कर दूँगा पहले ड्यूटी तो जॉइन कर लूँ दिस इस यूर जॉइनिंग ओडर कौन सा जोन मिला है अरे वेस्ट जोन है जूबली एस्टेट बंजारा हिल्स मादवपूर बहुत पॉशे एरिया है मेरी कमाई अच्छी होगी किस कमाई की बात कर रहे हो मेरा नाम इमानदारी से नाम कमाया जाता है सर सिंसेरिटी से काम करना करूंगा सर ऐसा काम करके दिखाऊंगा कि भगवान खुद आकर मेरी पीट थप तपाएंगे क्याना सर, जितनी सिंसेरिटी से काम करूंगा, क्राइम उतना ही कम होंगा और भगवान भी खुश्छ होंगे गुडवाई सर सब्सक्राइब क्या हुआ सब्सक्राइब सब्सक्राइब वह कर अधियुख क्या है? शुआ पॉर्म अथा मुझ से पहले जो एसीपी यहां आए, वो कैसे थे मैं नहीं जानता लेकिन मेरे साथ कैसे पेश आना है, जूटी कैसे करनी है, और पॉलीस वाले कैसे होते है ये मैं तुम्हें बताऊंगा Am I clear? Yes, Sir Say it loud Yes, Sir Let's take the pledge Sir, Sir ए इश्वर आज के दिन से हम अपनी सोच और फर्स को जनता और अपनी भलाई पर नियोचावर करेंगे और जनता की जेबे खाली करेंगे Come on जनता की जेबे खाली करेंगे अपने लिए अपने बच्चों के लिए आने वाली पीडियों की भलाई के लिए इलाके के हर धंदे वाले को अपनी मुठी में रखकर उससे हक से अपना हिस्सा मांगे पेट्रोलिंग, क्रिमिनल चेसिंग ये सब रिस्क तुठाए बिना हम अपना धर्म और कर्म निभाने के लिए ज्यादा नहीं उच लेंगे अरे इमोचनल क्यों होगे, तुम सिंसियर रहना चाहते हो क्या आप जैसे ओफिसर में टेका है सर यहाँ पर जितने भी S.E.P.D.C.P. आते हैं सब अपने पीचे में बनते हैं हमारे राच्चे में हम जैसे C.I.S.I. बुच्टा कोने सर आपने हमें जीनेक का एक रास्ता दिखा दिया सर आप इस कलियुक के मसी हैं आप फरिष्टा बनकर आस्मा से जमी पर प्रकट हुए देउता है सर मसी है आपके लिए खुल आदेंगे श्री सूर ये कल्या अबे मसकर हम कैसे जिएंगे या मुठी भर तो सालरी मिलती है जेब भरने के लिए हमें मेहनत करनी पड़ेगी अब हमारा सिर्फ एक ही लक्षे है अपना सपना पराया माल अपना ऐसा स्वागत लाइफ में कभी नहीं हुआ था तो सुनो मेरे प्यारे गुंडो इस शहर के हर पॉश एरिया में आज से मैं तुम्हें प्रोटेक्शन दूँगा कमफर्टेबली क्राइम करना लेकिन उसमें से 20% मेरे पुलीस भाईयों को देना और इसके अलावा टेकनोलोजी इस्तमाल करो फेस्बुक, ट्विटर, एक्सेटर, एक्सेटर टेकनोलोजी से हमें क्या फाइदा होगा कितने भोले हो तुम कोई फेस्बुक पर बताता है कि मैं चन्ने जा रहा और वो चन्नाई के लिए उड़ जाएगा उसके जाते ही घर साफ कर दो कोई अपने मोबाइल से ज्वेलर्स को ट्वीट भीजो और वालों से मांगोगे तो क्या मिलेगा कार वालों से मांगो जल्दी रही सोजाओगे जाने दो से श्री सूर ये कल्यार आमा बनकर यार वोलो मैडम सुनो मैडम पहरी हो क्या कबसे आवास जराओ सुनाए नहीं दिया सॉरी आपका नाम श्रीवाणी नाइस ने भोलू क्या कल्यार बाई पांडे जी कुछ सोशल वरकस हमरे रेवोल्यूशन को शटका देने की कोशिश कर रहे है कहां है वो हेलो हम सच्चा स्वराज लाना चाहते हैं इसके बावजूद आप लोग खामोश क्यों बैठे हैं ये जो अन्याय हो रहा है उसके खिलाफ ये पूसधारी जंगू ने मूसधारी मंगू हर हाल में ब्रोग करेंगे आप इसी तरह से सटल्मेंट करते जाओगे तो हमें सडक पे आके भीख बांगनी पड़ेगी एसी पी को हटाओ रियल स्टेट को बचाओ एसी पी को हटाओ आपको किसी से भी डरने की ज़रूत नहीं है उस एसी पी को हम हर हाल में हटा के रहेंगे बाग मिलका बाग अब प्रति बोधिताम भगवता नारायली निस्वयम पार्धाय प्रति बोधिताम भगवता नारायली निस्वयम हेलो आप ये गीता का पार्ट क्यों पढ़ा रहें सार तुम ज़रा अपनी प्यारी वैन को 360 डिगरी घूम करतो देखे ये क्या कॉंसेट्ट है सर वन नौट एट किसका नंबर है एमर्चंसी में एम्बुलन्स का नंबर है पेशन्ट को हॉस्पीटल ले जाता है किसी भी हालात में टाइम पर पहुंच के मरेजों की जान बचाता है और उसका बिलकुल ऑपोसिट है एट नौट वन हमारे खिला तुम्हारी आलत तो फटीचर जैसी हो गई है उससे भी बुरी हो गई है सर आप ऐसे पहले पुलिस वाले हैं जो सिर्फ डेंडे से कमाल कर रहे हैं कुछ करने वाला मैं कौन होता हूं ये सब दो ईश्वर के लिया काम जालिम का और नाम इश्वर का तुम्हारी हालाद भी फटीचर जैसी हो गई उसे भी बुरी हमारे जैसे टोपीबाज इस शेहर में और भी बहुत लोग है सार अरे यार उसे तो हटाना ही होगा यह काट गए पेचारी औरतों पर लड़कों का जुल्म छी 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 लड़कों की मांग है कि शराप को जल्द से जल्द बंद कर दिया जाए एक वाटा ब्रैंडी देना ब्रैंडी और विस्की देना जिन बियर और बोटका यह देगे मैं थांक्यू भाईया सोडा नहीं लोगी ज़रू यह पकड़ो और अब बोलो गन लेखर किसने किसको दोड़ाया था बोलो बताता हूं दीदी अचानक इसका एक्सप्रेशन ऐसा बदल क्यों गया है हम लोग न्यूस पर ध्यान देते हैं ना तुम बोलो बोलो इस गोरे चिट्टे छोकरे पर जान बूच कर अजार कर रही ह एक लेडी टीवी फाइव रिपोर्टर और उसका साथ देरा एक कैमरामेन तो इस तो इस पीने वाले को इंग्लीज पिला दी यह लो और पिर रॉमेंटिक तरीके से बूछती हो देगा ना क्या होता है हमारे पीछे आसे बाग रहे है जैसे ऑलम्पिक में गोल्ड मेंडर इस शैतान से अब आपने कौन बचाएगा हमारे भगवान तु फिर शुरू हो गया पांडी जी आप हमारे लिए भगवान है हमारे बच्चे मुनिसिपल स्कूल से कॉर्परेट स्कूल में शिफ्ट हो गये बढ़ी आयरिया है एडवांस भी देदिया है सर वेरी गुड मा बहुत खुश है पिता जी ठीक हो गए चोटा पढ़ाई कर रहा है बहन की मंगनी हो गई सब आपकी दया से हसार बहुत खुशी की बात है तुम सब तो खुश हो ना तो मुझ क्यों रटका है आपने हमारी खुशी के बारे में सोचा लेकिन आपकी खुशी आप एक पांडे जी आपकी तो खुशी में ना फिक खुशी के खुशी में तुम सकते खुशी को बातें खुशी को चलो ऑफिस जाना है तो अच्छा हुआ पुलिस वाले मिल गए यह क्या दूडेचा मुझे इस हूर और लंगूर का कॉम्बिनेशन कुछ समझ में नहीं आया वह हूर कहीं आपको पसंद तो नहीं आगई पाड़नी कि अल्मोस्ट मेरे सपनों की राणी अरे तो फिर काम पतिया सर मेरी हमसफर यही होनी चाहिए मुश्कील है सर वह प्रेस वाली है आप पुलिस वाले प्रेस कॉन्फरेंस बुलाओ अच्छा सब लोग आ गया ना हाँ आ गया सर टीवी नाइन यू टीवी एन टीवी मेरा चैनल का है यह फैन अचानक बंद कैसे हो गया अ दूबैजी आपका फैन posição सर यह बताई को बुलाई गई है उन परेस यहहें हो रहे हैं उन신 मुआ के आँख़ा ऐक हैँ नेता हो के बारे मैं नेक्स वाइलाइड आई टो में बैटकर फर्स डे फर्स शो देख रहा है ना उन्हें बैलकुनी में बैटाई ना सर अरे बता रहा हूं ना यहां पर क्या भुजिया खाने नहीं बुलाया सारे मर्द पीछे जाओ और और ओरतों को आ गया है यह कौन सा कॉंसेप्ट है जैसे बस में होता है वहीं प्रेस कॉंफरेंस क्यों बुलाया है शादी के बाद जॉब छोड़ दोगी क्या क्या सुनोते पांडी जी आपका हाथ बटाने के लिए यह बेचरी सर्विस करती रहेगी अच्छा सेर बस्टनल मिटिंग नहीं प्रेस मिटिंग है हमारी इजद नहीं है हमारे माइक की अधियर मीडिया फ्रेंड्स आपके लिए ताजा ख़बर है कल ही 36 गड के हमारे पुलीस कॉंस्टिबल परवेश रिपोर्टर रीटा से लव मैरेज कर वेठें इसे न्यूस कहते हो लगता है टाइम पास कर रहे हो पांडी जी का उदेश है कि 36 गड की घटना से इंस्पार होकर वो एक लेडी जर्नलिस से शाधी करना चाहते हैं प्रेस और पुलिस कितना क्रेजी कॉंबिनेशन रहेगा आप मेंसे जो भी लेडी इंट्रेस्टेड है वो सर के दर्वाजे पर दस्तक देदे वो सोचेंगे नौट इंट्रिस्टेड जाकर 36 गड में ट्राय करो कितनी रूड है ये लड़की कैसी बाते कर रहे हैं पहले मीटिंग में तक्रार होती है पांडे जी दूसरे मीटिंग अरेंज कीजिए हैं है न मिसिस पांडे अरे सुनो परसनल काम के लिए दोबारा प्रेस का इस्तेमा चोटी-चोटी सोच रखने वाले लोग हैं वेरी स्मॉल तिंकिंग सबको आडे हाथ ले रहा है दूबेजी पूंगी बजाएंगे सार उस ACP का कब तक इंतिजार करेंगे कितना टाइम हो गया अब तो भूग लगने लगी है मीटिंग कैसे स्टार्ट करूँगा जिसके लिए मीटिंग लखी है वो अभी तक नहीं आया है कहा है वो और सबनीया जा आपो किसले बूना है यहां क्या कर रहे हो बीजी पी से हमारे बुरे वक्त का संदेशा आ रहा है कैसा संदेशा है सर आप अपना काम कीजिए हम लोग अपना काम करें हमारे साथ चल मैं तुझे बताता हूं क्या करने जा रहे है आई मसाज और पैसे तो फिर मैं पहले जाऊंगा भाई दुमारा नहीं करवाएगा तू अरे कॉंसा अबसा देशा बा मुलाजा होशी यार एसी पी आ गए है सर महारा जा रहा है क्या बलाओ उसे आँ कित ना लेट करते हो इआ था बताऊं सर बाऻर पुलीस की ड्यूटी घर में अलग ड्यूटी इबात्स सेटल कर सहा देखा देखा हमारे सामने सेटलमेंड की बात कर रहा है सेटी का मतलब कुछ और था सर प्यास के भाव सेटल करके आ रहा हूं मंडी में सबजीयों के भाव कितने बढ़ गया है टामाटर का क्या भाव चल रहा है महाशेर विल यू प्लीज सिट डॉण शूर सर बताईए आप लोग की कंप्लेंट्स क्या है अब आपको क्या बताएं सर विल स्टेट के धंदे में जोरों के साथ पार्टनर्श है डिपार्टमेंट के जगी कोई परवा नहीं हम कोई केस बनाता है ये वहाँ जगर सटिल्मेंट करता है सर ऐसा ओफिसर डिपार्टमेंट में नहीं चाहिए इससे सस्पेंट कीजिए आईपीएस को सस्पेंट करना इतना इजी है क्या सेंट्रल बोर्ड की कमिटी आएगी एंक्वाइरी होगी समूद गवाद देखे जाएंगे क्या मेरे खिलाफ किसीने रिटर्न कमप्लेंट दी है सर कैसी देंगे सर गीता का श्लोक सुना कर लोगों को वाइकून पहुंचाता है कहां से आता है कहां ले जाता है कोई कुछ भी नहीं जानता चलो ठीक है इतने सारे जोनल ऑफिसर्स है क्या किसीने मेरे खिलाव गवाई दी डीसीपी राउ से ही पूछ लीजिए मेरे खिलाव कुछ कहिए ला सर आप तो बहुत अच्छे हैं सर यह अच्छा है बुरा तुम कैसे जानते हैं कुछ दिनों में तुम भी जान जाओगे चाहे तो एसीपी विवेक जी से पूछ लीज एक काम पर आरोप लगे हैं यह मीटिंग इसलिए तो है इस डेव तो सवरोब इंसान के आने के आने के बाद ही हमारी जिन्दे के में बढ़ला हुआ है अरे दूबे जी पांडे जी प्लीस प्लीस दुबारा एसी टाइम वेस्ट करने वाली मीटिंग मत रखिए डीजीपी मुझे लगता है यह महाशे इस शहर में कुछ अलग ही रादे के साथ हाए है इस प्लेट में जी के साब ने नाश्ता किया है ना जी आ साथ इनका जूटा क्यों खा रहे हो चाहो तो एक प्लेट और मंगा लो राजा नाहीं इनके घर में नाश्ते की कमी है और नाहीं मेरे पॉकेट में पैसों की मैं या जूटन खाके यह साबित कर रहा हूं के आज मैं जो कुछ भी हूह वो ची के साब के बदालतियों माली वो लाइन पर है वो हमारी बात नहीं मान रहा है वही तो मैं भी कह रहा हूं वहांगे मेरा कुछ नहीं चल पाया तो आपका कैसे चल पाएगा क्यों मैं हमेशा हमें टाइप पर बोलता है मिनिस्टर अंकल आई नानू कौन है इस रहा देखो इस रास्ते में क्या गुंड़ा करती चल रही है यूनी फार्म की पेश्टाती करता है लोग तुने पुलिस वाले को मारा राजा तुम इसे खुश होकर शाबाशी का सर्टिफिकेट क्यों दे रहे हो बीजीप के पास कंप्लेंट गई है मेरे कैने पर ममला सौरी पर नहीं पढ़ सकता है तुम ज़रा कहो ना इसे सौरी बोल दे तुम क्या पागल पागल हो गया हो कभी कभी पागलों की बात मान लेनी चाहिए राज्जा सेंट्रल में मैंने अपनी पहचान लगा कि तुझे हूम मिनिस्टर बनवाए और तुम मेरा साथ देने के बज़ा है मुझसे माफी मंगवा रहा है दुनिया भर को पचाण कर मैंने तुझे मंत्री इस लिए बना है ताकि जरूत पढ़ने पर तुम मेरे काम आ सके बहुत कंफ्यूजन है माली आप वहां जा रहे हैं मैं उन्हीं पूलाग भाई MP अंकल हो मिनिस्टर यही सोचकर अगर छोटा गलती करता है तो हमें उसे कव ठीका ओर तुमोड कर रहो हो यही 파ण को क्यों लिए झाले करना क्या मुझें रहां रखा है मुझे अप्रक करणा कर करेंगी ज़स मार सब्षबरीत跟शर मोर्म मिनिस्टर लिए तो पुलिस की क्या आउकात है यह कौन से बड़ा केस है या भड़कने की जरूत क्या है मैं नहीं हूं क्या को अपना दिवाग दिवाग में अभी उस डीजीपी की तो बोलिये सर गल रात को दो पुलिस वालो ने मेरे भांजे के रास्ता रोका और उसे बहुत परिशान किया उन दोनों ओफिसर्स को दो हफ्ते के लिए तुरंच सस्पंट किया जाए दरसल आप सस्पंट करो मैं इस बारे में कुछ भी नहीं सुनना चाता हूं बीजीपी मेरा सपना है कि मेरा छोटा भाई एक दिन मिनिस्टर बने उसके बीच में कोई भी आएगा मैं परताष्ट नहीं करूंगा बेटर लग नेक्स टाइम मुझे छोटा सा डाउट है आखिर तुम्हें पुलिस वालों से इतरी नफरत क्यों है बिल्ली को चुहे से दुश्मनी क्यों है शेर को हिरंड से दुश्मनी क्यों है शिकार करते करते ठक जाता तब भी छोड़ता नहीं नेचर इंस्टिंक्ट ये तो एक प्रकृती का नियम है जिसका जैसा स्वभाओ आई हेट पुलिस क्या करें दूबेजी तुरंट किसी पार्टी पर रेड मार कर उसकी कमाई का थोड़ा सा हिसा अपने जब में डाल लिया जाए सर्व करो या कमाने के अलावा कुछ नहीं सूचता आज मौसर कितना रूमैंटिक है अगर मैं कहूं उस एटियम पे डाका पड़ा तब तो आएंगे न इस वक्त एटियम में डाका डालेगा कौन सर हलो जब से आपने हमारा बैंड बजाया है हमारे तो सुर्ताल ही बिगड़ गए हैं अब ड़कैती के इल्जाम लगा के कहां फसा रहे हो सन दूबे इनका इलाज करो या इनका इलाज करने के लिए यह दवा खाने में आये हैं गया सेंट्रल जेल भेज देते हैं ए सुना धुल यह सवाल करना चर्पी चक यह सवाल कुछने का हक सिर्फ मैडम को है आये मैडम यह लोग कब से सुधर गए और क्या सर इन्हें एक घंटे पहले एट नौट वन में खर्चा मिल चुका है लगता है आज बड़ा धमाल होने वाला है चोरों का चेरा क्यों डेका हुआ हुआ ह अब तस्ति चरह डखा है मैडम सिर्फ अपना काम निकालने के लिए यह सब हम पर इजाम रगा क्या हमारा शोषण करते हैं तुम भी तो कुछ बोलो ले यार अरे क्या बोलू बेर आमने कैमरा है एटीम में क्या हुआ हुआ है बताओ क्या बात है दूबे जी माडम गुस् इसक क्यों हो रही हूं तुम नहीं जानते जितना चाहे ट्राय कर लो नहीं पटने वाली हूं मैं यह क्या कह रही है अरे थोड़ी प्यार से बात क्या कर ली यह तो सर पे चड़ने लग गई हर लड़की ऐसी हो दिये आप पुलिस ऑफिसन है ना अपने ब्रेन का इसनिमाल कीजिया ना अच्छा रात में डाका नहीं पड़ा क्या सुनाएगा यह पर जूल्री शॉप लूड़ गया वही हुआ होगा मुझे मोटा भीम पे शक है फ्लैट नमबर फोर, हाउज नमबर one zero four, प्रिचुर्नागर हैद्राबाद इसकी बेहन और चीजा इसके साथ रहते हैं इसकी दीजी को अलग ही पुलिस का पैशन है इसलिग एक बिज्नसमेन ने अपने आपको पुलिस वाला बता कर उससे शाधी कर ली आपको इस लड़क प्यारे पाड़ी जी छोटी से भीड़ने से बहतर है कि बड़ी को पटाया जाए तो आपका काम हो सकता है ऐसा ही होगा दूबे जी माही डार्लिंग माही ये घर पर तो है ना कौन है आप लोग आपकी जो बहन है ना मैं उससे प्यार करता हूँ इतनी हिम्मत हमारी चुटकी से क्या थिया है हाई मैं मर जाओ आया ये बैठी ना अरे ये क्या महंगे फर्श पर सस्ता फरनिचर दूबे जी बदल देता हूँ नई शोकेस में पुराना टीवी क्यो है बदल दो बदल दो आपका ये गला इतना सुना क्यो है ये बंगला पुराना हो गया है जुबली हिल्स में नया ले ले वो हमारे एरिया में नहीं आता कोई बात नहीं दामा जी आप बैठिये तो सही आपकी क्या सेवा करूँ क्या लेंगे आप कॉफी टी खोल ट्रिंक ए जी क्या हुआ जानू यूनिफॉर्म में खाना पका रहे हैं प्रोब्लेम नहीं होता क्या क्या करूं भाई मेरी घर वाली को यह यूनिफॉर्म बहुत पसंद है तो फिर पहन करी पकाना पड़ता है बाते में हो जानू कीचण में मैं अक्या कैला हम कर रहा हूं तुम अंदर आओगी नहीं तुम्हारी पत्नी हूं नौकरानी नहीं दी आज खाने में क्या जाने मेंधSta पया है दी I'm कि चलो ने निकलो कर घद में महभानोग को को कोई उस तरह बहा निकालता है क्या जा, उसे थोड़ी बाते कर, यह आपने क्या किया, मैं इसकी शकल कर देखना पसंद नहीं करती हूँ, आपको हो क्या गया है, आपको थोड़ा तो सोचना चाहिए न, ए, हटो, तुम्हारे लिए बहतर है, बाहर निकल जाओ, वरना एक पुलिस ऑफिसर, एक रिपोर्टर को ह कर रहा है, मैं ऐसी न्यूस बना कर अपनी चानल पर टेलिकास कर दूँगी, कुछ कहो ना दीदी, अभी कहती हूँ, दामा जी, किसको धमकी दे रही है, तेरे पास तो सफ एक चानल है, मेरे पास उसके खिलाफ बीस चानल है, मैं और दामा जी लाइव रिपोर्टिंग दे सब को यहीं पे घुशकर बैठना है क्या, सभी लोग नस्दीक बैठेंगे तब ही मज़ा है, दूर दूर बैठेंगे तो मज़ा किरफिरा हो जाता है, है ना दामा जी, तू भी ना दीदी, पुलिस अंकल, आटोग्राफ, वो वाला डायलोग बोली है ना दी, पुलिस के जाम से अच्छेजजजए फर्फर काप ना लग तो सीधी के खड़ी हो, कापड, बाली फिर्स अशाब मैठेंगे तो नही भी आनूंने क्रदीए हम टी Nati, ओर यू डिदीं मैं कपना शाव दिकारे काफ preparedness, इयुकिन अठीया मैं कर दानीन, बैठे उनके बालाफ ऐन चाहन माही ओ मैं ओ मैं बेबी तुम इस दिल को मेरे चुरा के ओ मैं ओ मैं बेबी तुम जाओगी कहा सरमा के इतना भाव दोने के बाद भी नहीं पल्टी मुझे नहीं लगता वह आपसे पटने वाली है थांक्स दुबे जी उस केस का जो हाई टी जी पी अगर आफिस में टीवी है तो उसे आउन करो बहुत दिनों से फसा हुआ जी के कमर्शिल पामपलेक्स आखिर कार बनकर तयार हो गया है जिसके कंस्रक्शन को रोकने के लिए बहुत तो नेकोशिश की थी उसकी ओपनिंग आज पुलिस ऑफिसर के हाथों हो गई मिस्टर जी के इस वेरी गुड यूमन बिइंग काफी परेशानियों के बाद ये कॉम्पलेक्स बना है हमारा सपोर्ट उनके साथ हमेशा है को इस एसीपी ने जो कहा वो तमहरे कानों तक जरूर पहुंचा होगा वो एसीपी कोई और नहीं तुम्हारा अंच तुमारा अपना ही बेटा तुम बड़ी उल्जन में फंसके हो डीजी पी उसने तो तुम्हारी ही कमर तोड़ दी गुड़ा अफटनून डीजी पी सहाँ स्वीट्स लीजीए सर यह क्यों जी के सहाब के मॉल उपनीं के खुशी में लेकिन देखो इने मूह तो लटका हुआ है संभल कर रही है सर आने वाले वक्त में और कई जटके खाने हैं तो मैं चलू सर सर उसका रिकॉर्ड पता करवाया है मैंने कल्यान सिंग उसका बदला हुआ नाम है और वह उत्तर प्रदेश के किसी अनाता अश्र में पढ़ लिकर बढ़ा हुआ है उसकी बचपन की तस्वीर फेक्स कर रहे है वो देखो रॉकेट कैसे गया देखो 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 लगता है तारे तूट रहे है ना मा बिटा-जी आ रहे है न आएंगे बिटा के वाभी अभी अभी तक सर नहीं आये क्या थेillar के तो यहार के दिन भी वो ड्यूटी कर रहे है ज्यूटी तो मैं बही करता हूं अगर परिवार का भी ध्यान रखता बच्चे के लिए कुछ पटाके तो साथ मिलाते अरे सॉरी बेटा अभी जा कर ले आए नहीं मुझे नहीं चाहिए मा अक्सर मेरे दोस्तों को उनके पिता के साथ देख कर बुरा लगता क्योंकि मेरे नसीब में सिर्फ उनका एक फोटो था उन्हें कभी मेरी कोई फिकर ही नहीं हुई जिन्दगी में जो थोड़ी खुशी मिली है वो मुझे मेरी मा की बदालत मिली है तु यही बेट में खाने के लिए कुछ लाती हूँ मा क्या हो गया मा मा क्या होगा आमी वालों को भी इंफाप पापा ममी की तबीद बहुत खराब है उन्हें हॉस्पिटल ले जाना होगा पापा चलिए ने पापा सर सिचुएशन बहुत ही सीरियस है हमें अभी पहुचना होगा गुरनाच जी मेरी वाइफ को पेन स्टार्ट हो गया उसे अर्जेंट हॉस्पिटल ले जाना होगा आप बच्चे के साथ जाएए मैं आधे गंडे में पहुच रहा हूँ ओके साथ वालाण बूव यह जी माँ कंडिशन बहुत क्रिडिकल है ओपरेशन जल्दी नहीं किया तो माँ और बच्चे दोनों को खत्रा है आप जल्दी से इसके पिताजी को लियाए उस वक्त मेरा साथ देने के लिए मेरा अपना वहाँ कोई नहीं था मेरी माँ की जान बचाने के लिए मेरे पास पैसे भी नहीं थे सॉरी बेटा माँ और बच्चे किसी को नहीं बचाना उस रोज मैं अपनी बीवी की जान बचाने नहीं पहुच पाया मेरे हालात को मेरा बच्चा नहीं समझ सकता था तभी वो मुझसे रूट कर भाग गया एक पुलिस ऑफिशर के नाते आप अपनी जगए पर सही है उसका दुख भी अपनी जगए पर सही है अब बड़े होने के नाते आप ही को समझना होगा सार वो आ गया कैमरा रेटी है ना मा टीवी कैमरा पारफेक्ट है तो चलो उसे रेड हैं पकड़ते हैं हेलो हम आपको कहा कहा ढूड रहें और आप यहां मिले बात क्या आप भूल गया है हमें याद है इसलिए फिसलिए ले नी रहें इसे क्या होगा प्रेक्टिस कर रहा आप इसे छोड़िए यह लिजिए नहीं चाहिए नहीं नहीं आपको लेना होगा वरना मैं कट्टिक कर दूगा लीजिए ना दूबे जी सर्ट लेलो और इसका कामरा पूरा पूरा हो गया तो ले जाए नमस्ते सर्ट मैं श्रीवनी का फादर हो रहा है यह सब क्या है इंस्टिटूट की ओपनिंग है दूबे जी ओपनिंग के लिया है आपको पहले बताना चाहिए था ना हम वस्वल में थोड़ा बीजी दे पढ़ने जी एक मिनट यहां लओ यह बच्चे कौन है अनात है बेटा और मेरी बेटी क्तर है है वह चाहती है कि यह भी आम बच्चों के तरह जिन्दगी जी है इसलिए इस कॉंपेटेटिव वर्ल्ड में वह उन्हें अपने पैरों पर खाड़ा होना सिखा रहे है इस लड़की की सोच हमारी सोच से दो कदम आगे निती चलो चलो आई जी सहाब काशी से कई अनात बच्चों को ले आये हैं सर इसे बताया अब पूर अरे आजकल जब देखो डीजी पी सर मुझे ही ढूंटे फिरते हैं इन्हें अब अपनी ड्यूटी की फिकर नहीं है क्या तुम्हारे पापा तुमसे दो सेकेंड बात करने के लिए दो हफ़ते इंतसार करना पड़ता था एक बार मेरी बात सुनतो लो उस दिन हुआ यह था कि देखे काशी सर मैं खुद के दम पर पुलीस बना हूँ खुद के दम पर यहां आया हूँ और खुद के दम पर चीके तक पहुंचा हूँ खुद के दम पर ही आगे बहुत कुछ करूंगा बता दीजे ने क्या वा? मा, यह छोटी पर बहुत अच्छा लगेगा ना? तुझे कैसे पता कि छोटी ही पैदा होगी? मैंने मन्नत जो मांगी है. यह क्या जाने, अपनी छोटी बहन को मैंने इन ही हाथों से चिता पर चड़ाया था, बरसों बाद एक और छोटी बहन मिली है, बरसों बाद खुशियां मिली है, अब दो बाद यहां मेरी जिंदगी में आकर मेरी खुशियां मत चीनियेगा. चीर्स! क्लाइमेट बसते भाई? इस वेदर में अगर एक आइटम मिले, और भी मज़ा आए. आसपास सॉप्ट्वियर कमपनीज है, एन्फोसेस, एन्फोटेक, रोड पर मिलेंगी, बहुत से ब्यूडिफुल गर्स. आसे टीर्स! पर भाईमेटल्र। पर प्रेज़ुल में आसे एंड़ी, पर प्रेंगी, प्रेंगी, परण दोड़ीं! प्रीज़। मीडिया और प्रेस इसमें इन्वाल्व है इस केस को बहुत समल कर हैंडल करना होगा समय समय पर मुझे अपडेट करते रहे हैं मुझे का इसने बंदर समझ रखा है जब चाहे तब बुला लिता मुझे के और कोई काम नहीं है सही समय पर आये हो इंटर्वियू स्टार्ट करो आपका भाई पॉलिटिक्स में तरक्की करे गया इस बात का आपको विश्वास है पूरी तरह विश्वास है बुड़ों में विकलांगों में मुख्य तोर पर महिलाओं में इसके प्रती बड़ी इजसत है आप ही कुछ बोलिए ना बिल्कुल सही कहा इनके छोटे भाई लेडिस पर बिल्कुल कॉंसेट्रेट नहीं करते सिर्फ स्टेट की भला ही सोचते हैं एक दिन ये जनाब एंजी लेक के पास लेडिस के साथ रंगे हातों पकड़े गए थे उसकी मदद करते हुए यही तो इनकी खासियत है जरूत मंद की मदद करना तुम लोग जाओ मैं आता हूं अब इनकी और क्या तारीफ करूं मैं मैं तुम्हार पास आनी वाला था रात पर हैवानियत क्यों करना गैस ना उसको बना है भाई हमने एक चोटी सी रिकोस्ट मेरे से पागनों वाली बात मत करना अपने छोटे बाई को जरा कंट्रोल में रखो ना यार जवान लड़कों को को घर में कायद करके रख सकता है क्या बाहर जाकर रेप करना मर्डर करना शोक है भाई कल तुमने क्या-क्या गुल खिलाए थे वो जरा जहाक कर देखोगे तो पता चलेगा आज हम पर इल्जामों के बं फोड रहे हो तुम्हें कुरसी दिलाने के लिए हमें दल्ला बनना पड़ा था फोन का है मैं पहले बताओ इन मेंसे तुम्हारा जूठा गिल सब्सक्राइब करना जरूरी है बहुत खतरना का अदमी है अजर भाई पावर वाले को कभी टर्ना नहीं चाहिए दस मिनिट बात करूंगी तो तुम मुझे जाने दोगे न तो बोलो दीदी मान गई जीजा मान गए अगर तुम भी मान जाओ तो हम चट मंगनी पट ब्याहा कर सकते हैं तुम्हारी बाते सुनकर दिल करता है तुम्हारा चेहरा नोज कर कववों को खिला दू पता है जब तुम गुस्से में बात करती हो तुम्हारी खुबसूर्ती डबल हो जाती है गुटो हेल यह क्या बात हुई मैं कुल्ली बात कर रहा हूं और कुल्ली कीजिए यह तो लड़कियों की आदत है नकरे दिखाएगी थोड़ा सा ही तरह एगी सच सुनो मैं किसी और से प्यार करती हूं बाबी कौन है वो मैं नहीं बताऊंगी चुपचा बता दो डूंडा तो भारी पड़ेगा सुनामी स्टार सुभाश पहली मुलकात प्रेस मीट में हुई थी धीरे धीरे बात्चीत होती रही फिर उसके बाद मेरे दिल में बस गए ओके बायो डिटा बताईए दूबी जी ये पहले एनार आए था कॉमेडियन दिखता है बोलके फिल्मों में चांस मिल गया चांस देने वाले ने ही बात भी इसके एक्टिंग देके आथ महत्या कर ली यह सुनामी स्टार हमें मिलेंगे कहा है इस्टार्ट कैमरा आएक्शन सब कुछ लेकिन रोमेंस क्यों नहीं है रोमेंस पर्सों के शेडिल बें था सर प्लैन पूरा फ्लाप हो गया सिर्फ आपकी पेट की वजह से मेरे पेट से किसी को तकलीव नहीं होगा मैं पूरी मेडिसीन ले रहा हूं डिरेक्टर हो डिरेक इसे ने रितिक को दिलवाया मैशन इमरान को दिलवाया मुझे भी दिलवाओ क्या दिलवादो लिप लाक यह क्या यार कुछ की आई नहीं और इसकी उल्टिया शुरू हो गई ताम मांगने के लिए आगे पिछे करती थी अब उल्टिया कर रही है गुड मॉर्णिंग सर हाँ प्रोडियोसर साब बताए क्या वाद आपने मेरी फिल्म का नाम धनिया रखा इसलिए वह बिक नहीं रही सर शट अप मिर्ची नाम की फिल्म जब रिलीज हो सकती है तो मेरी धनिया क्यों नहीं फिल्म बेचना आता नहीं और इल्जाम लगाते हो जाओ मुझसे क्यों मिलने आयो सर वो एराम सुन है सर कल रात को मैं एबी सी फिल्म देख रहा था उस देवता से अच्छा तो मैं नाच लेता कुछ भी क्या सर आप तो उनके जूते के दूल भी नहीं है वो सर आपको डांस से डर लगता है मेरी एक दोस्त ऐसा सोचती है इसके एक्स्प्रेशन से तुम्हारे एक्स्प्रानेशन मैच नहीं कर रहे है अरे सुरिये सर उसकी फोटो तो देखिये ना कौन है ये पारो मैं इस दड़की से प्यार करता हूँ मुझसे पीछा छुडाने के लिए इसने का हिया आप से प्यार करती है आप सच्चाई बता दीजिए मुझे इत्मिनान हो जाएगा मेरी गर्फरेंट से तुम क्यों प्यार कर रहे हो मिस्टर जानकारी के लिए बता दो तुम पर चाहिड्ड मॉली स्टेशन का दावा ठोक सकते हैं तुफान से लड़ने के लिए हमेशा तयार सुनामी स्टार्स शुभाष वो पारो मेरी है समझगे क्या पाकट एक यूथ हीरो के साथ आप बहुत बेरेमी से डिल कर रहे है सर इसे फुलाओ यूथ हीरो हो ना ब्रीज साथ नहीं देरी आप हम आपस में क्यों लड़ रहे है बड़े भाई उस लड़की को यह पुला लीजे दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा विश्व हैपी बर्ड़े सर वो मनहोस दिन आज है क्या वो तो कला के चला भी गया सर मैं एक दिन पीछे चाल रहा हूं बहुत बुरा किया कौन है वो कौन है जो मेरी चुटकी से प्यार करता है ये ग्रीन शेट वाला बुढ़ा हूं ये है बुठे खूसट एक टांग कब अधर एक्टिंग की इधर वेटिंग कर रहा हूं जिसका इंतजार था वो आचुकी है मैंटर बता देंगी तो हम एफायर करें अब डेयलोग देने का टाइमिंग होता है और राइमिंग होता है ये मुझे भसाना चाहता है लेकिन ये जानता नहीं कि ये दिल तुझे दिल सब्सक्राइब करें अब तुम्हारे लिए ये परफेक्ट है समझे की नहीं नमस्ते साथ अरे रुको मेरी बात तो सुनों उन्होंने सचाई बता दी अब तुम्ही सच कह दो सच बताओं आई हेट यू मैं एक इमानदार जॉर्नलिस्ट हूँ और करप्ट पुलिस ऑफिसर्स के साथ बात नहीं करती इसलिए अच्छा होगा कि मेरा पीछा करना छोड़ दो तुम जानते हो हाली में इस शहर में एक सौफ़वेर इंजीनर का मडर हुआ है जहां मडर हुआ वहाँ एक गाड़ी का नंबर प्लेट मिला है वो नंबर प्लेट तुम्हारे भाई और इस घर के नाम रिजिस्टर्ड है सो तुम दोनों को पुलिस टेशन चलना होगा क्या हो अब रावनी भोंक क्यों रहो बड़ों के सामने भोंकना नहीं चाहिए पता नहीं है क्या तुम्हें काफी वफादार लग रहा है चार दिन हड़ी डाल कर पुछकारेंगे तो ये भी अपने आप लाइन पर आजाएगा जी के जी कार चोरी होने की कंप्लेंट दी थी ना चोरों ने तो गाड़ी का बुरा हाल कर दिये और जब मुझे वो गाड़ी मिली नंबर प्लेट मिसिंग थी अरे नंबर प्लेट तो डी जी पे साम ले आए है ऐसा क्या देखाओ दो क्या ये वही है एपी नाइन जेट फोर सेवन थी सेवन अरे ये तो वही है जी के जी ये तो मिल गया मेरा पेमेंट स्टेट्मेंट दे कर गाड़ी कब से में लीजी मुझे पुलिस टेशन ले जाने वाले थे जब भी पुलिस वालों को अपने आस पास देखता हूं तो मेरा खून खौलने लगता है तुम फिर से जरी आई हेट पुलिस यह तो बस एक्सेंपल है सर आगे आगे देखिए होता है क्या है कैसे हो अंकल बड़े साब बहुत अपसेट लग रहे हैं तुमने गलती कुछ ऐसी की है कुछ भी कहते हैं आप अगर मैं गलती करता तो मुझे ऐसे चोड़ते थे गलती वो थी जिससे इनकी बीवी बच्चे इनकी लाप परवाही की वज़े से मौत की मुझे गए मेरी बातों से अगर किसी का दिल दुख रहा है तो उन्हें छुट्टी ले लेनी चाहिए ऐसा समझ लीजे कि आप रिटायर हो गये हैं जानते हो ये लोग कौन है स्कैम करने वाले पॉलिटीशियन्स या क्राइम करने वाले क्रिमिनल्स नहीं देश के लिए अपनी जान कुर्बान करने वाले मोस्ट रेस्पेक्टेबल पुलिस आफिसर्स है पांच हजार रुपए में बिगने वाली रिश्वत्खोर पुलिस दस हजार रुपए में केस बंद करने वाली बिकव पुलिस गली गली में मिलेगी लेकिन ये जानने के बाद कि हम मौत के मुँमें जा रहे हैं डिपार्टमेंट पर अपनी जानने जोर करने वाले पुलिस सेकड़ों में एक ही होते हैं हम जैसे इनसान हर दिन, हर घंटे, हर पल शान से जी कर शहीद होते हैं हर पुलिस वाले का नाम एक बुलेट पर लिखा होता है जिस से माँ, बाप, भाई, बहन, बीवी, बच्चे और खांदान में किसी भी इंसान की जान जा सकती है लेकिन उन्हें पीछे धकैल कर खुद के सीने पर गोली खाते है करतवे के लिए अपनी जान गमाने वाला होता है सक्चा पुलिस ऑफिस है अपनी ड्यूटी शुरू करने से पहले मैं हर रोज यहां आकर फोटोस को इसलिए देखता हूँ क्योंकि मुझे इन पुलिस वालों पर गर्व है तुमने क्या कहा था? मेरी लापरवाही की वज़े से मैंने अपनों को खो दिया हाँ सही वक्त पर में तुम्हारी मा के पास नहीं पहुच पाया क्योंकि उस दिन मुझे बहुत सारी माँ और बच्चों को बचाना था तुम्हारे साथ ना इंसाफी हुई लेकिन उधर सैकुणों लोगों को इंसाफ मिला और अपनी जान की बाजी लगाकर आमन और शान्ती को कायम रखूंगा इसे शपर लेने वाले हर पुलिस वाले के लिए तुम मुझे नाराज हो इसलिए जीके का सपोर्ट कर रहे हो ये जो मर्डर केस है जानते हो किसका केस है उस रड़की को तुम भी अच्छी तरह जानते हो इस बच्ची को जानते हो किसने मारा कितनी बेदर्दी से मारा है एह जोड़ो मुझे जाने घ्रट काहा गारी है सिर् झाériें विएली, तो किई तone? Сिर्व झाल, किई पर सिर्वाल अच्छ वो हमारे हाथ से निकल गई यार अच्छ तेरे मुड़के वाट ले इसोने पुझे जाही सजा मिलनी चाहिए थोड़का ने इसको अच्छ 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 लेशल कि टुिं लेका थाँ कि अच्छétique कि अ झाय से खरण१न कर दो कर को ऑन कर ने अ झाल झाल माँ ये छोटी पर बहुत अच्छा लगी का ना तुझे कैसे पता कि छोटी ही पैदा होगी मैंने मनद जो मांगी है होश में आते ही श्रीवनी के पिता ने मुझे सारी बाते मताई तब मुझे सच्चाई का पता चला श्रीवनी के साथ जो हादसा हुआ वो सरे आम सडक पर हुआ आखिर उस बेचारी की गलती क्या थी किसी मजबूर की इज़त को बचाते हुए वो मासूम बली चड़ा दी के वो जी के अपने पावर के दम पर अपने छोटे भाई को बचाना चाहता है क्या उस शैतान को माफ कर दिया थै तुम मुझे अपना पिता मानो या ना मानो कोई बात नहीं लेकिन उस मासूम बच्ची को इंसाफ मिलना चाहिए या नहीं ये तुम है डिसाइड करना होगा गूड इवनिंग एवरीबरी ये केस सॉफ्ट्वेर इंजीनियर के मर्डर का नहीं है शिर्वनी नाम की बच्ची का केस है उसकी मौत के पीछे पावफुल लोगों का हाथ है प्रिशर चाहे जितना है मैं किसी को नहीं बख्षूंगा सब को सजा दिलवा कर रहूंगा इस केस को हमारे डिपार्टमेंट ने एक चैलेंज के रूप में लिया है सार बचा लीजे सार यह लोग मुझे मार डालेंगे बचा लीजे तुझे कह लगता यह तेरी जान बचाएगा यह असली पोलिस वाला है एक बार उसे नोट दिखाऊ ना चुप चाप लेके पतली गली पकड़ेगा तेले उठा और निकल यहां से यह हमारा कुछ नहीं बिखाड़ेगा जा उस बुड़े को घसीट के ला कुछ झाएव हुआ है तर नहीं बार नहीं नहीं जान आर उसीट के लिखाएगा तेले तोजुटस समय। एक पिकल्याना जुदी एक पिकल्याना जुदिए एक एक फूरिछ को डिए्ट एक जनुदिए एक वेप्ट एक लंग वेप्ट एक वेप्ट उप्च वेप्ट हाएएएएएएएएएएएएब है एएक! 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 हाइक! कर दो करो चाई कर दो DAVID हूँ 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 हाँ अभण सब्सक्राइब या अवाँ अ ओट यौअ अच्छ को है यौप अबदले बदले सुर्प सिंसियर उफिसर का कीड़ा जाग क्या है वो केड़ा तो मेरे अंदर बच्पन सही था पुलीस की सिंसियारिटी से मुझरिम का कितना नुकसान होता है वो तुझे जल्द पता चल जाएगा बलडी फूल एए तेरा फरिष्टा भी मेरा कुछ नहीं विगाड सकता मैं वो हाईवे का रोड नहीं जो तेरी स्पीड बढ़ने देगा घाट का रास्ता हूँ स्पीड बढ़ाई तो खाई में गिरेगा तो मुझे जानता नहीं है बेश, मेरा बायो डेटा सुनेगा तो रॉंग टे खड़े हो जाएंगे तेरा और तेरे भाई के जिंदगी का आज आखरी खुशी का दिन है इसलिए अगर कोई आखरी ख्वाहिश हो तो उसे आज ही पूरी कर लो तेरे भाई को बचाने के लिए अब चाहे तुम मीडिया के पास जा धरना कर रास्ता रोको कर जो चाहे कर ले कुछ हासिल नहीं होगा पुलीज की हैसियत क्या होती है ये तू नहीं जानता मैं तेरी जिंदगी का सबसे बुरा सपना बनूँगा दा वार बिगेंज बोलो दू बेजी वो जीखे के गुंडों को छुड़ाने के लिए बेल ओडर लाए हैं सिर्ग कितना इंतिजार करवाएगा अब सर बेल पेपर्स बेल तरीके से मांगनी चाहिए दूबे जी सर रिया कीजे उन्हें आजाओ आजाओ यह क्या हो रहा है सअर बेल मिलते ही तुम्हारे आदमियों ने हमारी लेडि कॉंस्टीबलोस से बततमीजी किती तुम्हाम्यभसा रहया यह क्या है सअ flatter वेल ओडर मिलने के बाद भी उन्हे नहीं छोड़ आपने यह लेज़े और उन्हें छोड़ दीजी ओके, दूबे जी, येस सर, जैल, अरे सर, ये सब क्या हो रहा है, बेल मिलने के बाद तुमने ऐसा है और हवालदारों पर जान लिवा हमला तुम हमें फसा रहे हो, एसी पी, तु अंदर सब को बुला के फसा रहा है, इसलिए, तेरे हर सवाल का जवा हम भार से ही देंगे, कम अरे, ये बम है रहे, अरे मालो मेर, अरे पागल हो गया के तु, अरे पागल नहीं रहे, ये पिन मैं रखता हूँ ये बम तु अ हेलो होम मिनिस्टर लाइन पर हैं सर, चाहे होम मिनिस्टर हो सीम हो मैटर एक ही है, जो अपने चेले चपाटे चम्छो को बचाना चाहता है वो अपना पैन कारण राशन कारण आधार कारण लेकर, पंधरा मिनिट में यहां हाजिर हो जाएं तब ही रिहा करूंगा इनको, उस मैं ऐसे बात करा जैसे मैं होम मिनिस्टर नहीं कहीं कि वॉच्च मैं हूँ जीके दूबे जी जीके ने आज तक पुली स्टेशन में कदम नहीं रखा जी हाँ देखो कैसे अगले पंधरा मिनिट में यहां भागते हुए आता है बहलाई इसी में कि पुली स्टेशन में कदम रख लो राजा नहीं तो फंस जाएंगे नमस्ते हों मिनिस्टर साहब नमस्ते प्यारे प्राशन कार्ड आदार कार्ड पैन कार्ड और सारे सबूत लाया हो मेरे बंदों को छोड़ जल्दिकर फर्स टाइम पुली स्टेशन आये हो खातरदार ही होनी चाहिए कौफी टी कौफी टी कौन पीता है हम तो यहां आगे यही बहुत बड़ी बात है थंड़ा एक कौटर बाद में दिखेंगे है ना जीके इज़त अफजाई बहुत हो गई है अब जरा उनको छोड़ भी दो उन सब को छोड़ दो ठीक है सर हम बार ने आएंगे सर साब साइन करेंगे उसके बाद यह सेल्यूट बानेंगे फिर डंडे जूत शुरू हो जाएंगे हमें बार ने आना से अरे पहार आ जो बेकुफो मेरे छोटे भाई और उसके फ्रेंड्स ने गुंगी लड़की को माट डाला उसे कोट में प्रूफ करने के लिए तुम्हें सबूत पेश करने होगे गवाह पेश करने होंगे लंबा चोड़ा प्रोसेस इसी बीच मैं अपने छोटे को पारलियमेंट की कुरसी पर बिठा पुलिटिशन क्या बला है तुझ जानता नहीं पुलिटिशन क्या बला है तुझ अभी पता नहीं पुलिटिशन याने गेंग हर रोज तुम जैसे सैगड़ो पुलिस वाले हमें सलूट मार कर सलामी देते हैं पुलिटिशन याने लीडर उनका हर अलफास तुम्हारे में पुलिटिशन याने मजिशन माया माया रज्टे हम और सुनो इसे यहां से कहीं मत भेजो इसे यहीं रहने तो हम खेल खेलेंगे इसके साथ ए सिपी तुझे एक हफ्ते की महलत देता हूं अगर तम है तो मेरे छोटे को अंदर करके दिखा वान वीक ट्राय करके ते वान वीक थोड़ा ज्यादा हो जाएगा तीन दिन ही काफी है ठीके आज तक तुने मुझ जैसे बरदाश्ट करने वाले आफिसर का सामना किया होगा अब सामना कर मेरे बेटे का गुड जोब तैंक यू सर दीदी मेरे होने वाले पती का ओफिस यही है अचानक तुझ में ये बदलाव अच्छे अच्छों को बदल लेती है मावब पिर चल इस केस में सिर्फ एकी गवा हमारे पास है सौफ़वेर इंजीनियर वो लड़की इस हादसे से घबराकर ये शेहर चोड़कर चली गई है सर पता लगाने की कोशिश करो कहा रहती है वो आया टेनी कॉस्स वी हैब टू ट्रेसर ऐसी कोई बात नहीं है लड़्डू तो मैं आज नी तो कल लेकर आऊंगा में बात है कि प्रमोशन हो जाना चाहिए वो मीटिंग में बैंजी और एसी पी साहब अरे वह भी मीटिंग में मेरा दिमाग क्यों खा रही है जाए ना आ बोलो अधसे इंतजार नहीं हो रहा है इंदर फैन क्यों चालू है आपका ध्यान का है अंदर फैन चालू है जाकर कर दीजिए इलेक्ट्रिक बिल बढ़ रहा है चलिए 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 आप बहुत तरक्षी करेंगी आपकी दयासे नमस्ते सार कौन ही है मामा जी नहीं है बिजी भी तो नहीं है चोटी बहन के सिलसले में एसी पी से कुछ बात करना चाहती हूं इनकी चोटी बहन को पुलिस को लेकर आजाती है बड़े साप के सामने फच जाते तो क्या होता अंचली बिस्टरब किया इसलिए सौरी तुम्हारे कहने और करने में बहुत फर्क है तो मैं मैं आज समझ पाई हूं श्रीवनी को इंसाफ दिलाने के लिए तुम उसके लिए फाइट कर रहा हूं ये सोच पी गुड इवनिंग सुना है बाप बेटे दुनों मिलकर बहुत मेहनत कर रहे हों तुम दोनों की स्पीड को ब्रेक लगाने के लिए ब्रेकिंग यूज देता हूं जल्दी से अपना टीवी आउन करो श्रिवानी का केस दो बारा सुर्खियों में जिन्होंने उस बच्ची को मारा था वो तीनों पकड़े गए डे वन शॉक वान वारदात वाली जगह पे हैं में ये सारी चीज़े मिली है तू मेरे भाई को लॉक अप में बंद करवाने वारे लेकिन अब तू यू से सलूट मारेगा अरे सीपी फिर से अपना टीवी आउन कर सारे पार्टी कारेकरताओं ने एमपी जीके के छोटे भाई को यूद प्रेसिडेंट बनाने का फैसला किया है इससे पार्टी के सारे कारेकरताओं बहुत खुश हैं चीके के सहयोगी और पार्टी के नेताओं ने उन्हें इस बात की बधाई दी है अउन दे वे तू दे पार्लियामेंट डे टू शॉक नंबर टू सुनो शिकांत सभी पुली स्टेशन में इंफर्मेशन भेज दो उस मेडम का जल्द से जल्द पता लगाना है सीनू अपने साप को देखो तीन दिन में अरस्ट करने का बोल कर आराम से लस्सी पी ला है सर वो लड़की कौन थी उसका पता चल गया है गुड़ सुनो काशी तुम हाई सिक्यूर्टी लेकर इमेड़ेटली उसे यहां पर लेकर आओ गोविन्दा गोविन्दा आपकी वो मैडम तिरुपती में छिपी थी ना डीजीपी साथ तुमारे ओफिसर्ज वहां पहुँचे उससे पहले इंडिगो फ्लाइट पकड़के हमारे लोगों ने उससे कबजे में ले लिए इस केस की आई विटनेस वाली लड़की की आदे घंटे में मेरे छोटे भाई के साथ शादी करवा दूँगा फिर वो कभी गवाही नहीं देगी अरे एसीपी कुछ तो बोलो तुमारी आवाज सुनने के लिए बेताब हूँ सुन्बे जी के इंडिगो फ्लाइट हम चल इसी बहाने तेरे दस चमचे फ्लाइट में घूमके तो आए बड़ टोटल वे वो लड़की मर्डर के वग्त मोहकाई वारदात पर थी ही नहीं इस केस में वो एक प्राइमरी विटनेस थी में विटनेस नहीं वो इनसान जो तेरे भाई का डेथ वारंट साइन करेगा केस का में विटनेस मेरी हिफाज़त में यह यह क्या भख रहा है तुछ तेरे आज पास कोई टीवी हो तो उससे ज़रा ओन करके तो देख एए टीवी टीवी ओन कर अभी ओन करता हूँ चाहे मैं अपने इलाके में रहूँ चाहे मैं तेरे इलाके में रहूँ या फिर इस दुनिया में कहीं रहूँ तुझे एक दिन सबक जरूर सिखाऊंगा वाद है प्याज डायलोंग दिया है न्यूस चैनल लगा श्रिवनी केस में एक नया मोड बहुत दिनों बाद ही सही पर इस केस में प्रोग्रेस हुआ है पुलिस ने इस केस के एहम गवा को अपनी कस्टडी में ले लिया है वो कौन है देखते हैं वर्दात वाली जगह पर हमें ये सारी चीज़े मिली है काव्या को जीके के भाई और उसके दोस्तों ने मारा ये मैंने अपनी आखों से देखा है उस वक्तों मैं डर के मारे बता नहीं पाई लेकिन इसी पिज़र ने मेरी हिम्मत बढ़ाई इसलिए आज मैं बोल पा रही हूं उन शेयतानों ने उसे जिन्दा जला दिया मालेक आप इस मुसीवत से कैसे बचोगे उसकी गवाई से आपका छोटा भाई फंस गया अब विटनेस को आप इतनी जल्दी कहां से ढूणेंगे और एक बात आपका भाई टीवी पे हीरो जैसा लग रहा है और वो हीरोईन तेरा भाई इस वक्त पार्लिमेंट की ओर नहीं जा रहा तेरी तीन दिनों की महुलत में एक घंटा बाकी है आने वाले साथ मिंटों में इस शहर से तेरा सामराज तबाह कर दूँगा यहां तो लॉक है सर वसी ओल्ड सिटी का शेर क्या रहे बहुत होश्यारी दिखा रहा आजकल शेहर में मेरे दोस्त के बेटे को अरेस्ट करने की हिम्मत है तुझ में अगर है तो दस मिनट में पुरानी बाशाब बस्ती में आकर अपने हिम्मत दिखा आकर दिखा अपनी मर्दानगी अबस्तवान्गी कि भुछ एा भा झे not हा हा मैं कॉमोन सर्च सर्च कोई कोना मत ठोड़ना एए एए सेपी बीच में तो मत ठोड़ना मार क्यों रहा है कमाओ क्यों रहा है कमाओ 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 दो इट फास्ट मिल गया सर मेरा बेटा यह मेरा इलाका है तू यहां से जिन्दा बच कर नहीं जा सकता हूं बरुस साले को जा सर्च सर्च कर दो जा सकता है एए से एए सबस्ते कर दो इस तो इस एए एए से जास्ट कर दो दो इस एए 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 एक तर लहू आपो वसीम भाई, कुरान पवित्र ग्रंथ है, इन आयतों का मतलब समझते हो तुम, गुनहेगार को बचाने वाला उससे बड़ा गुनहेगार होता है, गुना का साथ देने वाले को अल्ला माफ नहीं करता, शाबाश बेटा, माली, सामने वाला पूछ रहा है कि पैसे की बात कर रहा है, अरे तू क्यों टेंशन ले रहा है, हमारे मिनिस्टर है न सेंटर में, भूल गया, पुलिस वालों को कैसे मार-मार के, मार-मार के यहां से बगाया है, इस ACP को भी देख लेंगे, अर्द में कि वालों कि वालों कर रहा है, है कि वालों कर देख जब दूबाया है! कि अगाव झाल मौन को आपाड़ करे हрашे लगाव ≽ जपाव ≽ कि अगा पर आहिंट तूर जो पार खुड़ा है तूर जो रहे हैं जिख्यां जिख्यां अभी बंद हो जाएगा अरे सरकारी की बोली बेंग करणा और तुप अरिम सुझ इम्हें आडाने हैं! कि अर नाओने हैं? और अबहस है? फटलाओने हैं नाओने हैं वह बत्क हिंग तेरी ये चुर्षाथ फर्स टाइम तेरे घर में पुलीस की एंट्री हुई है जी के दमाकेदार एंट्री नहीं हुई तो लाइफ टाइम मुझे याद कैसे रहा एंबी के घर में घुश कर तोड़ फोल्ड कर रहा है तू पताएं कितना बड़ा क्राइम है अच्छा वर्द दूबे जी अफसोस के साथ बताना पड़ रहा है ऑफिसर कल्यान जब जीके के भाई को अरेस्ट करने के लिए आये तो जीके के आदमी उन्हें उन पर जान लेवा हमला किया उन्हें जल्दी ऊपर नहीं जाना था इसलिए उन्हें काउंटर फाइरिंग की अच्छा हाँ गलत आदमी से पंगा लेने आये थे हम लोग नॉन बेलेबल वोरें यहां सिटी के टॉप मोस्ट डॉक्टर्स हैं बताइए डॉक्टर्स यह बच्चा अपने आरोपों को बरदास्ट नहीं कर पाया इसलिए इसका ब्लड प्रेशर बढ़ गया जिससे इसके ब्रेन में इं लाश हो चुकी है चीटमेंट के लिए इन्हें अमेरिका ले जाना जरूरी है इसलिए कोट से पर्मीशन भी लेकर आया हूँ चाहे तो देख भी सकते हैं इवनिंग फाइव ओक्लॉक फ्लाइट एमिरेट्स दूबे जी पेट्रोल टार रहा है उस पर गबरा क्यों रहा है जी के आयुरवेद एक्सपर्ट हूँ वेर साइन्स फेल्स आयुरवेदा वर्क्स बेटर क्या कहते हैं डॉक्तर आपने सही कहा मैज बॉक्स होगा विया डॉक्टर्स लाइटर रखते हैं अरे नानू सर आपका आड़े काम कर गया सर लाइटर की आवसे इसके हाथ देखते जाओ दूबे जी पूरी बॉड़ी उटके दॉड़ने लगेगी इस दिन जंगल में ट्रेलर दिखाया था लेकिन आज तो जीका को पूरी फिल्म दिखा रहा है क्या हुआ बच्चे काम हो गया क्या अभी आया गाहों से कब आये बताता हूं बाजू के घर में फाइनिस मिनिस्टर रहते हैं मेरे पुराने दोस्त हैं उन्होंने बुलायता तो आयता यहां पर क्या कर रहे हैं तौह हाइब क्या है अगया इरादा है कोई इरादा नहीं है क्या बॉलीस क्या है अब मैं बताऊं पुलीस मतलब पावर हमारी मोहर तेरे घर पर लगाई है पुलीस मतलब डर जो इसकी आँखों में दिख रहा है पुलीस मतलब गुरूर जो मेरी रगों में बहता है उस मासूम लड़की की जान लेने वाले इस कुटे को उसकी कबर तक पहुँचा कर ही चैन की सास लूँगा वो करर किये हुए वक्त पर ही तेरे भाई को पुलीस टेशन ले जाऊँगा चाहे तु पैसों का सहारा ले अपने चम्चों का सहारा ले भगवान के आगे हाद जोड घुटने टेक और भीक मांग वो तेरी मदद करे दापी इसे सजा होकर रहेगी तुझ में हिम्मत है तो तेरे भाई को सलाखों से बाहर निकाल के दिखा जी के बामुली इंसान के खून में भी चिंगारी होती और जो ये वर्दी पहनते हैं उनमें ज्वाला मुखी ये क्या सर अचानक इतनी बड़ी पार्टी क्यों रखे आपके पुलिस की पावर क्या होती है जी के को मेरे बेटे ने दिखाया है तो सलेबरेशन तो होना ही चाहिए दिस इस फॉर माई सन जानू ये सच्वा पुलिस की पार्टी है यूनिफॉर्म में अगर किसी ने मुझे पैचान लिया तो क्या हुआ सबको लगेगा थाने से डारेक्ट आ रहे हो क्या सर थाने से डारेक्ट आ रहे हो आपने देखा अब चलो सर जी यह यहाँ क्या करें इसी पीजी बहुत मैहनद से साड़ी पहनी है ए ए माही एक्सक्यूज मी सार यू ए टीवी रपोर्टर ओ श्रीवनी केस में मैं इनकी हेल्प कर रही हूं गुड तुम्हारा सपोर्ट इसे बहुत काम आया वाइफ और हस्बंड बन जाएंगे फिर और भी सपोर्ट करूंगी वाट ये कह रही है कि प्रेस और पुलीस के सं पुलीस के पुलीस में है तो हमारे पास कंप्लेन लिखवाने क्यों आई थी इस्ट जोन का नाम पूझा तो ये ट्रेन का नाम बगा रहा है कंफ्यूज है सर इस्ट जोन डेजिक नेक्शन क्या है और क्या मेरी तरफ देख रहे हो अरे तुमने शादी किया ना तो तुम ब पदा नहीं क्या हो रहा है समझ के पापा शुक्रिया बेटा मुझे पापा के कर बुलाने में तुझे फखर बले ही नहों लेकिन जब तुझे बेटा बुकारूंगा तो मुझे बहुत फखर होगा इम सॉरी बेटा नहीं पापा आपकी और आपके वर्दी की एहमियत को अब मैं समझ किया हूँ मालिक शेर का निशान चब गया है मैं उतना हिसे निकालकर सिमेंट भर देता हूँ क्योंकि अगर मैंने महाँ बॉल पेपर लगाया और लाइट अन किया तो और ज्यादा चमकेगा और आप जलोगे देख पूरी पब्लिक हमें सुन रही है शोर सुनाई दे रहे हैं उन्हें सचाई ना पता चाई सबको पताया कब तक चुपाएंगे मैं यह सोच रहा हूँ कि मैं अपने भाई को किस तरह से बचाऊंगा और तिल सिमेंट लगा दूंगा पेपर चुप का दूंगा यह ज़रूरी है अब क्या करें यूथ लीडर सलाखों के पीछे तो यूथ साइलेंट क्यों है हमारे जितने भी यूनियन लीडर से उनके हाथ में मशाल देदो पूरा शहर चलना चाहिए किसी को मत सोड़ना दूबे जी दूबे जी तुम हमारे भविशे की चिंता क्यों कर रहे हो साब आधे गंटे के अंदर जीके के भाई को छोड़ो वरना पूरा शेहर तबाह हो जाएगा जीके के भाई को नहीं चोड़ा तो मैं यहीं पर सुसेड कर लूँगा हम ज्याद्ती बरदाश्ट नहीं करेंगे पोलिस पूलिस, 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 पूल गल्टी पेरेंस की हमारे बच्चे को जुप रहे हैं अच्छे संसकार दिये हैं उन्हें हमारे बच्चे गल्टी नहीं कर सकते बहुत बढ़ोसा है बच्चों पर लाइफ देखिए जीक हमारा पिता है तो फिर मैं कौन हूँ जीके का भाई जब तक रियान ही होता तब तक हमने कुछ भी नहीं मैं मम्मी की कसम खाके कहता हूं अगर जीके के भाई को एक खरोज भी आई तो हम बर्दास नहीं करेंगे यह क्या साब अपनी ड्यूटी भूलकर पिक्निक बनाने आए हो क्या है रखता है हमसे डर कर सी आर पीएफ लेकर आए है जो आए हैं वो सी आर पीएफ ने एम आर पीएफ हैं हैं मदर्स रापिड प्रोटेक्शन पोर्ट अए माँ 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 अए मोदर्स टेक पोसिशन आटाएक माँ कि दूबे जी चलिए क्यारम खेलते हैं माओं को अपना काम करने तो हम यहां खेलते हैं एक्जाम कभ है पाच तारी को ओके चैल में वाट इस दी यूजर कापासिटर तेल में हाव दर्शेसर वोट इस इंदक्शिन वाटाई चुब करनी नहीं है आया बड़ा जंदा उठाने हमेले तुको अमरा नाम दुबारा है यहाँ है हम आपको देख कर दो अगर आपकी मा होती है तो हमकी तरह उताई करती क्लिट कि पूप नहीं सकता है तो परेगा स्टाइब और जी सब क्या चलना है कि अगर आप इन माहों को कभी कि इस वच्छ भारत की तरह बच्चों का मनमी तो स्वच्छ सबसाफ हो गया थैंक्यू माजी हलो लाइफ टेली कास्ट कैसा लगा मिस्टर जी के तेरे पास अब भी दो दिन का वक्त है आल दे बेस्ट वो पलिक्स वाला सिकन्जा कसता जारा है भाई पर मेई मालिक, फेस्दूक के कल्यान का फोटो आया, आप बोलो तुसे लाइक करूँ क्या? अरे चलिया! जीके! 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 जीके के बुरे दिन शुरू हो गया है, ये वैन उसके घर की ओड़ रही है अब ही मौका है, 801 की सर्विस से बज़लो निकल लो चुप-चाप, नहीं गए तो, आओडियो प्ले करना जरा पाध्धाय प्रतिबोधिताम भगवताना इस शहर का वन-मैन शू, लोगों को पुलीस पर विश्वास दिला रही है एसीपी कल्यान श्रिवानी को इंसाफ दिलाकर एसीपी कल्यान जनता की नज़ब में हीरो बन गए है एसीपी कल्यान बहुत अच्छा पान का गए है पुलीस का पावर क्या है वो दिखा दिया जीके के उसने पसी ने छुड़ा दिये जीके को इस्तिफा दे देना चाहिए मालेक मालेक आप जादा दिन तक यहां नहीं होगे इसलिए अच्छा है कि आप अपनी प्रोपर्टी मेरे नाम कर दो आप ही सेफ रहोगे तूरिस्ट वाला लाइन पे है उस एसीपी ने वैसे ही मेरा जीना हराम कर रखा है बची खुची का सर तू पूरी कर रहा है हलो, तूरिस्ट वाले अंकल, मालीक कहीं नहीं जाना चाहते हैं वो कह रहे हैं कि वो यहीं पे मरेगे मैं नहीं मरूँगा, मरेगा तो वो एसीपी ठीक है और उसके साथ मरेगा उसका पूरा खान था ठीक है राजा, जी के राजा, हालाद बहुत बिगड़ गया है, केस बहुत आगे निकल गया है, सिट्वेशन हाद से निकलती जा रही है उस दिन मेरी बात सुनता तो ऐसा नहीं होता ना अब क्या किया जा सकता बताओ अगर यह मैटर सेंटर तिक पहुच गया, तो मेरी कुर्सी भी चली जाएगी यह बताने के लिए तो यहाँ है, विश्वास घाती कुट्टे मारा क्यों मैं विश्वास घात करने वाला कुट्टा हूँ अरे, तेरे भाई ने जब पुलिस वाले को मारा और वो दर्वाजे तकाए तो मैंने तुझे समझाया था ना कहा था कि उसे सौरी बोल दे, लेकिन तुने मेरी बाद बिलकुल नहीं मानी अब अपनी बाद चुपाने के लिए तुम मुझे विश्वास घाती कह रहा है तो अब मैं वही करूँगा तेरे भाई ने एक लड़की का खून किया उसके बाप को भी मरवाने की कोशिश की मैंने किसी तरह कानून को समझा कर उस मामले को ठंडना किया लेकिन तूने क्या किया कानू को फुटबॉल बनाकर उससे खिला तुझे क्या फुटबॉल में गोल्ड मेडल चेही था मेरे भाई कल का भविश्टी क्या होगा मेरी जबाली सुन सामने वाले की विजए गुरूर की हार शैतान का नाश भगवान जालीम को तब तक धील देता है जहां तक उसकी हद होती है फिर जब शिकंद्य कसता है तो फिर उसका भगवान ही मालिक है भगवान ही मालिक है उसका तुपीता तो चड़ती नहीं है ना स्टिल मुझे चड़ती है स्टिल, तुने मुझे विश्वास गाती का, इसलिए ना समझ बर, अपने घमंड में मर, मैं तो चला भाई, उस विटनेस गाटरस मिल चुका है है मैं मेरी बात तो सुनो आज तुम्हारे डाडी से हमारी शादी की बात करके ही रहोंगी कुछ दिन और रुख जाओ ना नहीं रुखूंगा हलो अंकल आओ बेटी, बिल्कुल सही समय पर आई हो, तुम्हें एक ब्रेकिंग निउस देनी थी क्या है अंकल? मैंने अपने लिए एक बहु ढूंड ली है नाइस डिसिजिन, वो कौन है अंकल? हमारे काशी सर की बेटी नहीं नहीं मुझे नहीं पता था इनकी बेटी क्या करती है सर अमेरिका में सॉफ्ट्वेर एंजीनियर है भाई रगू, क्या मेरा काशी सर के पास गुमाना जरा अपनी बेटी की खुशी के लिए एक रिपोर्टर का दिल को चलने वाले कमिशनकाशी विश्वनात दुबेजी के मुताबिक ये गांजा का धंदा, ड्रक्स माफिया, हुमन ट्राफिकिंग, लैंड ग्राबिंग बंद करो या, सुनो बिटिया, मेरा करियर मत बिगाड़ो, ये तो यूही मजाग कर रहे है, हाँ विटनिस को कल सुबह दस बजे कोट में पेश करेंगे, सर, गुड खालियान, माही, बचाओ, तुम माही को फालो करो, मैं इस तरफ जाए, जाए, तुम माही को फालो करो, मैं इस तरफ जाए मैं एकष ट्बसथ मात गले तुम मात एका-पे गिरता मैं एका-ई माही, आई ओके? गल्फरेंड मिल गई ये सोचकर ज्यादा खुश मत हो ये बता दूँ के तुझे कवरेज एरिया से बाहर क्यों भेजा है मैंने इस ट्राप मैं अपने भाई को वक्त रहते बाहर निकाल लोगा तो उसका कुछ नहीं बिगाड पाएगा इस केस का तेरा वो प्राइम आई विटनेस और सपोर्ट करने वाला तेरा बाब उन दोनों को मारतूं का नाई! ए, टाइम वेस्ट मत कर हमारे भी इस फासला बहुत स्यादा है आजा, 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 आजा अरे, लगता तेरा डाड यहाँ आगया आके उसके बाड़ी ले जा सर, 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 बचाओ सर दूबे, पापा का फोन नहीं लग रहा, उनका मोबाइल ट्रेस करो और मुझे बताओ सर, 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 कर दो कर से औरा फ्रीन कर फसमय जो टो हुआ कार! सार! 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 सिंसियर पुलिस वाले या तो सस्पेंड होते हैं या बेमौत मरते हैं अब तू ही बता तेरे बेटे के साथ क्या किया जाएं हरे बेवकूफ मेरा बेटा मुझसे दस गुना ज्यादा लाएं आर्डर फालो करता है अभी तुछ चाहे मुझे मार दे लेकिन वो आएगा और तुझे चहन्नम पहुंचाएगा फिर ये तेरे बाप का सामराच्छ है पहत्महोजाएगा बचके हो बेपके हो दो प्राब का boarding करतके हो ये बापके हो ज्या झी बाएं इंब हो पो, God वापके हो बा हो, SHब कराखबजा जानते हो ये लोग कौन है स्कैम करने वाले पॉलिटीशन्स या क्राइम करने वाले क्रिमिनल्स नहीं देश के लिए अपनी जान कुर्बान करने वाले मोस्ट रेस्पेक्टबल पुलिस आफिसर्स है पांच हजार रुपए में बिगने वाली रिश्वत खोर पुलिस दस हजार रुपए में केस बंद करने वाली बिकव पुलिस गली गली में मिलेगी लेकिन ये जानने के बाद कि हम मौत के मुँ में जा रहे हैं डिपार्टमेंट पर अपनी जानने ज़ार करने वाले पुलिस सेकड़ों में एक ही होते हैं हम जैसे इनसान हर दिन, हर घंटे, हर पल शान से जी कर शहीद होते हैं हर पुलिस वाले का नाम एक बुलेट पर लिखा होता है जिस से माँ, बाप, भाई, बहन, बीवी, बच्चे और खांदान में किसी भी इनसान की जान जा सकती है लेकिन उन्हें पीछे धकैल कर खुद के सीने पर गोली खाते है करतवे के लिए अपनी जान गवाने वाला होता है सक्चा पुलिस आफिस है अपनी ड्यूटी शुरू करने से पहले मैं हर रोज यहां आकर फोटो उसको इसलिए देखता हूँ क्योंकि मुझे इन पुलिस वालों पर गर्व है तुमने क्या कहा था? मेरी लापरवाही की वज़े से मैंने अपनों को खो दिया हां सही वक्त पर में तुम्हारी मा के पास नहीं पहुच पाया क्योंकि उस दिन मुझे बहुत सारी माँ और बच्चों को बचाना था तुम्हारे साथ ना इंसाफी हुई लेकिन उधर सैकुनों लोगों को इंसाफ मिला और अपनी जान की बाजी लगाकर आमन और शांती को टायम रखूंगा इसे शपत लेने वाले हर पुलिस वाले के लिए ड्यूटी इस फर्स्ट, फैमिली इस नेक्स्ट सब कहते हैं कि जीके को हमेशा होम मिनिस से सपोर्ट करता है आप लोग तो चारा तरह घुमते हैं आपको तो इस बात की सचाई पूरी तेसे पता ही होगी ना डीजी पी के बारे में मैं एक ही बात कहूंगा चाहे कोई नूर हो या डीजी पी हो दोनों की चमक में कोई फर्क नहीं है जैहिन जीके और उसके फ्रेंज को बेल भूग गई है और वो जेल से रिया हो गया सुजान बी सिक्स्टिम्स श्रीवनी के केस में जो गुंड़े अंदर थे वो बेल पर रिलीज हो गया ऐसे व प्रिव तुप कर सा सब्सक्राइब्क हो तुप गया ओ हुआ कशचय में है इस ट्रेक पर ड्रेन कभी कबार लेट झाथ कर्सक्क्राइब्ड सिस्ट कर दो बॉले नष ट्रेन इनन ही डेकर हाल्ट ले सकती आर लेकिन वह असे गुषरने वी ट्रेन कभी हाल्ट सी शिफ्ट जुक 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 अबे ट्रेन नहीं हो, मौधार ये जबार टीवी ओन करने का टाइम हो गया जीके आज सुभा ही जीके का पार्टनर रविंद्र और उसका बेटा एक ट्रेन अक्सिडेंट में मारे गए वो दोनों ट्रेन की पट्री क्रॉस कर रहे थे तभी एक तेजी से आती हुई ट्रेन ने उड़ा दिया ओनली त्री आज तू फिनिश उटाइए वी वी साले वी दूबे जी रख तयार है दोनों को मारने के तयार है तर चोटो परेको चुपना तो आपको चश्मदीत गवहा से मिला है आई है एक्सिदेंट को अपने लाइब देखा क्या आटे घंटे पहले ही देखा है क्या देखा एक बुढ़ा और उसके बेटे को गाड़ी रोक कर ब्रैंडी पीते वे देखा है अरे बड़ी मांधारी से कौटर लेके घर पे जाके पीता हूं और यह तो हाइवे पे फुल बॉटल पी रहे हैं इसके बारे में और कुछ बोलना चाहते हो अब लेक्त डूंट ड्रिंक एंड्राइव यार हाह तुम्हारे दोब अधू तयО् एंपस एंपर ध्रांब है एंथं का ट्राइवर हें एए ट्राइब करतेiin हो कैसे मरेंगे वो ऐसी मैनशे मारने के लिए साह ना चक्र सलता हुआ। तमनला को देखना है तो आजगाँ.. जहा जा हो एखának.. आप लोगों को चेश्मतीत गवास ही मिलना है ना तरह आप तो में स्तमन्ना का फैन पबलिक पे हुए हाथ से को तमन्ना की पबलिसिटी स्टंड बानते हो वह देखो बुरे काम का बुरा नतीजा इस पेनिंग यार फॉम बॉटम आफ माय हाथ बेगिंग तमन्ना का नाम बदना मत करो शीज सो सिंसिटीड यार सीरिसली प्यारे जो सीरल किलिंग हो रही है उसकी मिस्ट्री क्या है पुलीस वालों की इस अक्षन से पॉलिटीशन में गबराट शुरू हो गए होगी ना तुम जिने मार रहे हो बहुत बड़े लोग हैं आप तो जानते ही हैं उनके दिखाने के दात और और खाने के दात और तुम्हारी ब्लैक लिस्ट मेरा नाम ही लिखा है क्या वो तो आपके परफॉमेंस पर डिपेंड करता है मैं अपनी मॉडर्स देखकर लगता है कि यह पुलीस की साज़िश है किसी की मौत कोई नों को बहाना लेकर आती है मतलब आप इस बात को मानते हैं आपका मतलब यह बात सच है सब्सक्राइब बताने से डरते हैं क्या मेरे प्रैस वाले साथियों मैं जब भी वक्त बेवक्त फ्रस्ट मैं हूँ यह मैं अच्छी तरह जानता हूँ श्रीवनी केस का हर एक गवा दुनिया छोड़कर परलोग सिधार गया है इसलिए तेरी जगा तेरे एक चेले को तयार कर ले याद रहे वो चेला तेरी तरह सिंसियर ना हो कंप्रोमाइस का सवाल ही नहीं एक घंटे में मैं दि अब कर लेगा अरे एरपोर्ट की जगह हम कहां आ गये है कि अब रूट गलत है हम दोनों ने आपको बताया अब भुखतो कोंप्रमाइस का सवाल ही नहीं तीरी सिक्यूरिटी किसके जिम्मेदारी थी उसे देखा था गया चल कोई नहीं अभी देख ले आइएट पुलेट तेरे सिक्यूर्टी के लिए मेरे डिपार्टमेंट ने हमें एक बंपर आफर दिया था सभी आफिसर्स रेडी हो गया लेकिन कोईंसिदेंटी लॉट्री मेरी नहीं मैं भी अपनी सेफटी अपने साथ रखता है मेरी एक बहुत ही बुरी आदत है दुश्मन चाहे जितना भी बड़ा क्यों नहों उसका सामना करना आई टू आई फेस टू फेस चाहे उसके लिए मुझे जो कुछ भी करना पड़े तेरे भाई की मौत तै हो चुकी है पुकी है युक करना प्रावा भी के जढ़ भी अकलिज कर डिमें! प्याची भूम झाँ हूए! झाल ! पर चॉंब झालक औरई उता कि नहाखे भे हिए भे हो एे है परा बन है कि उवा बस वर मिला星 के रहे फ़स। कि ऑ Gibbs बनहीं हाएं, तुमकोण? सुनामिस्त शुभाष, तुम्हारी देद का विटनस हुआ है, लेकिन मारा का हूँ अच्छा, तुम मरजाओगा जाओगा? सर एक बार इस्से बलुआएं, I love police, तब मुझे सुकून मेलेका एक बार नहीं, बार बार बोलूँगा, I love police, I love police. But I hate criminals, officers ready, fire! आपको चश्मतीत गवाह से मिलना है ना, यह रहे, यहाँ आपने क्या देखा? इस शहर को क्या हो गया है, चारों तरफ देखो तो बस धुआ ही धुआ है, छोटी सी गल्ती की भारी मुल्य चुकानी पड़ती है, यह सब तो फिल्मों में, शुरू में ही देखाते हैं, इसे बस कौपी करना आता है, तमोश, कंटेंट कनेक्टिविटी के लिए मैंने स्टार्ट किया था, टैमेक्स लोकेशन टेम्टिंग हो रहा, इसलिए यहाँ आँ हूँ, जीके ने आड करने के लिए मुझे यहाँ पुलाया था, उन्होंने सिगरेट जलाने की कोशिश की, तभी यहाँ पे हाथसा हो गया, मैं स सिगरेट बिलकुल नहीं पीता हूँ, जो सिगरेट पीते हैं वो इंस्टॉल्मेंट पे मरते हैं, और जो नहीं पीते हैं वो एक ही बार में उपर चले जाते हैं, पबलिक, अब यह रिस को पहलाओ यार, जहर जहर होता है, तीक में मत बोलो, पर आप थोड़ी सुधरेंग क्राप प्रोडक्शन, मिसाइल, रेडी टू लॉंच, आक्शन, पुलिस मतलब पावर, पुलिस मतलब खुरूर, पुलिस यानी डार, अरे, शॉट ठीक से होगा, अध्रफ होगा, तू ताली क्यों नहीं बजा रहा है, इस उमर में आप पुलिस नहीं लगते हैं, तो सारे मिनिस्टर है, इन लोग को मैं ही मिलता हूँ गया, अब जल्दी से उपर फोन लगा और उन्हें बता, कि मैं यहाँ फस गया हूँ, जल्दी आकर मुझे बचाएं, किसको फोन कर रहा है, हो मिनिस्टर का दे का बच्चा, अरे, उन्हें क्यों फोन लगा रहा है, सीधे हाई कमान को फोन लगा, बोल मैं फिर से किटनेप हो गया हूँ, और इस बार एसी भी कल्यान को ना बेज़े, हलो, कट एट